हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों आज 21 नवंबर है और बात करते हैं सबसे पहले टीजीटी पीजीटी परीक्षा के बारे में। सोशल मीडिया में इसको लेकर काफ़ी हल्ला मचा हुआ है। कई तरीके के तर्क वितर्क दिए जा रहे हैं कि परीक्षा जनवरी में होगी नहीं होगी, दिसंबर में होगी नहीं होगी। तो फिलहाल आप लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो जानकारी आपको उपलब्ध हो रही है उसके मुताबिक आयोग पूरे जोर शोर से UPTGT PGT और Assistant Professor परीक्षा की तैयारी में लगा हुआ है। इसके पहले भी एक लेटर जो वायरल हुआ था आयोग का, उसके मुताबिक भी, और वर्तमान में एक लेटर और वायरल हुआ है जो कि बांदा से है। इसमें भी आपकी दिसंबर के तीसरे सप्ताह और जनवरी के दूसरे सप्ताह तक, यानी कि 24 दिसंबर से लेकर 14 जनवरी के बीच में परीक्षा कराए जाने के बारे में यहाँ पर जो स्कूलों की उपलब्धता है, विद्यालयों की जो उपलब्धता है, उसके बारे में जानकारी यहाँ पर मांगी गई है। और अगर यहाँ पर परीक्षा केंद्र उपलब्ध हो जाते हैं तो आयोग परीक्षा तिथि पर निर्णय ले सकता है। मैंने आप लोगों को ये भी बताया था इसके पहले के वीडियो में कि आपकी जो टीजीटी पीजीटी की परीक्षा है ये जनवरी में 4 और 5 तारीख को हो सकती है, साथ ही साथ 11 और 12 तारीख को हो सकती है। तो इसमें से 4-5 एक सेट रहेगा टीजीटी के लिए, या फिर 11-12 एक सेट रहेगा आपका पीजीटी के लिए। थोड़ा सा उल्टा भी हो सकता है, पीजीटी की पहले परीक्षा हो सकती है, टीजीटी की उसके बाद हो सकती है। और आपकी जो परीक्षाएं हैं Assistant Professor की, ये दिसंबर के अंतिम दिनों में यानी कि 29-30 दिसंबर को हो सकता है कि करवा ली जाए। तो फिलहाल आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है और मैंने आप लोगों से कई बार कहा है कि अगर समय कम हो तो इस पर समय व्यर्थ करने के बजाय कि परीक्षा होगी या फिर नहीं होगी, बेहतर होगा कि आप अपनी तैयारियों में लग जाएं, क्योंकि अब वो समय गया जब पहले आयोग एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर करता था, फिर आपको कम से कम 90 दिनों का समय मिलता था, 60 दिनों का समय मिलता था। अब तो परीक्षा के लिए इसी प्रकार से आपको तैयार रहना होगा। और यहाँ पर जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक आपकी जो परीक्षाएं हैं ये जनवरी माह में आयोजित हो सकती हैं। कुछ लोग यहाँ पर तर्क देंगे कि नेट की परीक्षा भी तो जनवरी में होने जा रही है, तो उस बीच यूजीसी नेट की परी-, यूजीसी नेट की परीक्षा के बीच में टीजीटी पीजीटी की परीक्षा कैसे करवाई जा सकती है। तो देखो, ये सारी हेडेक आपकी नहीं है, ये सारी हेडेक आयोग की है, नेट की है। अगर वो लोग आपस में इस प्रकार से बातचीत कर लेते हैं, कोई एक सोल्यूशन निकल जाता है, और आसान सा सोल्यूशन है कि अगर यहाँ पर एनटीए ये कह देता है कि ठीक है, हम 4, 5 और 11, 12 को परीक्षाएं नहीं करवाएंगे, आप टीजीटी पीजीटी की परीक्षाएं करवा लीजिए, तो अगर उस कंडीशन में आयोग अपनी परीक्षा तिथि रख देता है तो आप क्या करेंगे? तो तर्कों से बेहतर ये होता है कि फ़िलहाल जो यहाँ पर साक्ष्य मिल रहे हैं ना, उस पर आप भरोसा करें। और साक्ष्य तो इसी बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि आपकी जो परीक्षा है यह दिसंबर से जनवरी के बीच में हो सकती है। आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है और इस बीच आप तैयारी कैसे करें, तो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना के मैंने अपलोड कर दिया है। आप किसी भी विषय से हों, अगर आप टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि समय आपके पास बहुत कम है, तो इस रणनीति को अपनाकर आप निश्चित रूप से बेहतर तैयारी कर सकते हैं, अपने एग्जाम में बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं और निश्चित रूप से सफलता को हासिल कर सकते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको दे दूंगा, वहां पर जाकर आप इसे वॉच कर लीजिएगा, जरूर देखिएगा इसको, ठीक है। इसी क्रम में फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखो एक खबर यहाँ पर और निकल के आई है बदायूं से।
यहाँ पर देखो, मुझे जो वीरेंद्र कुमार सिंह हैं, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बदायूं, उन्होंने एक पत्र लिखा है और ये पत्र वाकई जो है इसका पालन जो है सभी को करना चाहिए। यहाँ पर देखो, उन्होंने एक अपील की हुई है सभी लोगों से, खास तौर से जो शिक्षकगण हैं, जो अध्यापिकाएं हैं, अनुदेशक हैं, शिक्षा मित्र हैं, कर्मचारी हैं, उनसे। लेकिन ये जो अपील है मैं आप लोगों से भी करना चाहूँगा। यहाँ पर देखो, एक दुखद घटना घटी, एक शिक्षक थे, वो स्कूल जा रहे थे, सड़क दुर्घटना में उनकी डेथ हो गई है। उनके प्रति उन्होंने अपना कॉन्डोलेंस व्यक्त किया है और लोगों को ये सलाह दी है कि समय से घर से निकलें और वाहन चलाते समय जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, हेलमेट अवश्य पहनें, चार पहिया वाहन चला रहे हैं तो सीट बेल्ट का प्रयोग जरूर करें और वाहन चलाते समय सड़क पर सदैव अपनी साइड पर चलें, सदैव यातायात नियमों का पालन करें। यदि किसी विशेष परिस्थिति में विद्यालय पहुंचने में विलंब हो रहा है तो अपने विकास क्षेत्र के खंड शिक्षा अधिकारी को अवगत करा दें। तो फ्रेंड्स, आपके जीवन से बहुमूल्य इस धरती पर कुछ भी नहीं है। आप हैं तो सब कुछ है, आप ही नहीं हैं तो फिर कुछ भी नहीं है। तो जो कुछ भी है उसके लिए आपसे बस यही कहना चाहूँगा कि इस नियमों का, इन ये जो नियम इन्होंने जो अपील की है इसका पालन आप भी करें तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। सीबीएसई की परीक्षाएं 10वीं और 12वीं की 15 फरवरी से स्टार्ट हो रही हैं, तो ये जानकारी यहाँ पर मिल गई है। कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा 18 मार्च, जबकि 12 की परीक्षाएं 4 अप्रैल को समाप्त होंगी। परीक्षार्थी परीक्षा कार्यक्रम सीबीएसई के आधिकारिक वेबसाइट पर C B S E dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। डायरेक्ट डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और देखो, यूजीसी नेट की जो परीक्षाएं हैं तो आपको पता ही है कि 1 से लेकर 19 जनवरी के बीच में ये परीक्षा आयोजित की जाएगी और इसके बारे में जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ऑनलाइन आवेदन भी शुरू है, तो आप ध्यान रखिएगा कि अगर ऑनलाइन आवेदन आपको करना है तो अभी आप कर सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 19 तारीख से ही स्टार्ट हो गई है। यहाँ पर देखो, मैं आप लोगों को एक सलाह देना चाहूँगा और वो ये है कि ब्रोशर में यह स्पष्ट किया गया है कि अगर किसी सवाल के मल्टीपल आंसर हैं या किसी सवाल में एरर सामने आता है तो छात्र, तो उसी छात्र को नंबर दिए जाएंगे जिसने सवाल को अटेम्प्ट किया है। ठीक है, तो अगर किसी सवाल के मल्टीपल आंसर हैं, एक से अधिक उत्तर हैं जो विकल्प दिए गए हैं, या कोई भी उत्तर से मैच नहीं होता है तो उसी छात्र को नंबर मिलेगा जिसने सवाल को अटेम्प्ट किया है, जिसने छोड़ दिया है उसको अंक नहीं मिलेगा। इसलिए सवालों को अटेम्प्ट जरूर करने की सलाह दी गई है। और पिछले वर्षों में दिसंबर एग्ज़ाम का रजिस्ट्रेशन अगस्त सितंबर में ही हुआ है, लेकिन इस बार जो जून सेशन का परिणाम है वो अक्टूबर में आया है, यानी कि जून और दिसंबर सेशन के बीच छात्रों को तैयारी के लिए कम समय मिल पाया है। कोई बात नहीं है, तैयारी कम हो ज़्यादा हो, अगर आपको तैयारी करनी है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और आराम से, इससे पहले भी आपने पढ़ा ही होगा तो वो सारी चीज़ें आपके दिमाग में होंगी और रिवीजन करिए और रिवीजन करके आप कुछ भी यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, आराम से जितना अधिक रिवीजन करेंगे उतनी चीज़ें आपकी मेमोरी में बनी रहेंगी।
और सहायक अभियंता के 550 पदों पर जल्दी भर्ती होगी। तो आपने देखा था कि UPPCS के द्वारा एक नोटिस जारी की गई है और उसमें कहा गया है कि सहायक अभियंता के 550 पद होंगे, इसका विज्ञापन दिसंबर माह में जारी किया जाएगा। तो फिलहाल आयोग की यह पहल अच्छी है कि वो आने वाले विज्ञापन के बारे में जो नोटिस है उसको पहले ही जारी कर देता है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती सुप्रीम कोर्ट में नहीं हुई सुनवाई, तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले की बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी थी। मैंने आप लोगों से कहा भी था कि पहले ये सुनवाई 19 नवंबर को होनी थी, फिर 20 नवंबर को गई, अब ये जो सुनवाई है ये 27 नवंबर को होगी। तो मतलब जो डेट्स हैं वो लगातार बदल रहे हैं और फिलहाल उनहत्तर हज़ार की जो अगली सुनवाई होगी वो 27 नवंबर को होगी। इसके बारे में जो भी अपडेट रहेगी मैं आपको तुरंत सूचित कर दूंगा। कल मैंने आप लोगों से कहा था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो सुनवाई होगी उसके बारे में अपडेट आप लोगों को दिया जाएगा, लेकिन कोई सुनवाई हुई नहीं तो कोई अपडेट आ नहीं पाई। ठीक है, इसके बाद देखते हैं आंगनवाड़ी में 531 कार्यकर्तियों की भर्ती होगी। तो आंगनवाड़ी की भर्तियां अभी भी चल रही हैं। कुछ जिलों में यहाँ पर आवेदन की जो तिथि है वो समाप्त हो चुकी है, कुछ जिलों में अभी भी आवेदन जो है वो लिए जा रहे हैं। तो आप जिस ज़िले के हैं उस ज़िले में अगर वैकेंसी है तो आप आवेदन यहाँ पर कर सकती हैं, क्योंकि ये जो भर्ती है सिर्फ महिलाओं के लिए है। बाकी डिटेल्स मैंने ऑलरेडी आप लोगों को दे रखा है, आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर जो खबर है इसका सार संक्षेप यही है कि बिहार में बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारियां चल रही हैं और बहुत ही जल्द इसके लिए विज्ञापन जारी किए जाने के बारे में यहाँ पर मुख्यमंत्री ने निर्देश जारी कर दिए हैं। हालांकि ये माना जा रहा है कि जो बीपीएससी टीआरई 4 का विज्ञापन है नया वाला, ये जनवरी फरवरी में ही आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर अच्छी बात यह है कि बिहार में विगत कुछ महीनों में, कहिए तो विगत एक दो सालों में 3 शिक्षक भर्तियाँ पूरी हो चुकी हैं और बहुत बड़ी संख्या में जो भर्तियां हैं वो बीपीएससी टीआरई 4 में भी आने वाली हैं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि हमारे पड़ोसी राज्य में इस प्रकार से भर्तियां लगातार चल रही हैं और एक हमारा राज्य है वहाँ पर अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती के लिए लगातार संघर्ष कर रहे हैं और जो हमारे नीति नियंता हैं वो न जाने किस नीति में किस प्रकार से भर्ती लाने में लगे हुए हैं कि भर्तियों के बारे में कुछ अता पता ही नहीं चल रहा है। फिलहाल यही थी आज की news update. Thank you so much for watching the video. Friends, video को लाइक और शेयर आप लोग जरूर किया करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।